जय श्री राम दोस्तों, पूरा देश राममय है। जहाँ देखो राम की चर्चा, जहाँ देखो राम की पूजा। जो लोग अयोध्या होकर आए हैं वो अपने आप को सौभाग्यशाली मान रहे हैं। जिन्होंने अयोध्या के कार्यक्रम को अपने टीवी पे देखा वो भी सौभाग्यशाली मान रहे हैं, या वो चाहते हैं कि हमें अयोध्या जाकर साक्षात रामलला के दर्शन करने का सौभाग्य कब प्राप्त होगा। हमारे साथ हैं विनीत कुमार गुप्ता लोहिया जी, जो अयोध्या से लौटे हैं रामलला के दर्शन करके। खास बात यह है कि जहां लोग एक एक व्यक्ति जाने के लिए सोच रहा था कि किस प्रकार से उसको निमंत्रण मिले, विनीत लोहिया जी परिवार के साथ वहां पर गए थे, दर्शन करके आए हैं। तो सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है लोहिया साहब, और आपके चेहरे पे जो खुशी है, जो एक संतोष है, एक आनंद की अनुभूति मैं देख सकता हूँ। मैं चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों के साथ भी उसको बांटें।
आपने अतुल जी एक ऐसे विषय पर बात कर रहे हैं, राम जी। पहले तो मैं आपको ये बता दूं, राम जी मेरे आदर्श आज से नहीं, मैंने अपने लाइफ में जो राम जी को देखा है वो एक आदर्श के रूप में देखा है।
जी।
और मैंने राम जी के ऊपर मैं ये समझ के चला हमेशा कि अगर राम जी की सच्ची पूजा है तो वो उनके आदर्शों पे चलना ही उनकी सच्ची पूजा है। उस चीज़ को लेके चला और मैंने अपने जीवन में राम जी के आदर्शों के हिसाब से ही अपने जीवन को ढालने का प्रयास किया। इसीलिए मुझे जो आप कह रहे हैं कि आपके परिवार के लोग गए, मैं अपने को सौभाग्यशाली मानता हूं कि राम जी ने मुझे अपने दर्शन का सौभाग्य, दर्शन देने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। तो इसके लिए बहुत बड़ा सौभाग्य है मेरा।
बिल्कुल बिल्कुल, बालक राम के दर्शन करने के लिए तांता लगा है अयोध्या में। जो सूचनाएं आ, आ रही हैं कि कल पाँच लाख लोग वहां पहुंचे थे, आज भी लोग इसी प्रकार से पहुंच रहे हैं। सरकार को, प्रशासन को व्यवस्था करनी पड़ रही है, अतिरिक्त लोग वहां पर लगाए गए हैं जो सुविधा का ख्याल रखें। और ये भी आग्रह किया गया है कि लोग थोड़ा धीरे धीरे करके आएँ, क्योंकि अब तो ये अनंत काल तक मंदिर रहने वाला है। भगवान बालक राम जो है अपने दर्शन देंगे। बहुत से लोग आपके पास आए कि हम भी दर्शन करना चाहते हैं, भगवान राम की कथा सुनना चाहते हैं, और उसके लिए भी मुझे भी आपसे पता चला कि आपने काफ़ी व्यापक स्तर पर मुरादाबाद में व्यवस्था की है।
देखिए अतुल जी, हम लोगों ने सन नब्बे बानवे में भी रामकथा कराई थी विजय कौशल जी महाराज के द्वारा मुरादाबाद में।
जी, उधर हाँ।
आज फिर चूँकि ये राम में पूरा हिंदुस्तान का पूरा विश्व जो है आज राम में डूबा हुआ है, उसी क्रम में हम लोग भी पूज्य पूजनीय भाई श्री rameshbhaiojha जी के पास एक डेढ़ महीने पहले उनके पास गए थे और उनसे हमने विनय उनसे चाहा था कि हमारे जो मुरादाबाद के नागरिक हैं वो भी राम कथा करवाने के लिए बहुत इच्छुक हैं कि हम राम जी की कथा सुनें। तो उसके लिए मैं गया था और ये राम कथा का आयोजन rameshbhaiojha जी ने, भाई श्री जी ने हमारे निवेदन को स्वीकार किया और उसके फलस्वरूप अब 1 फरवरी से 9 फरवरी तक हमारे मुरादाबाद के नगरवासी लोग राम कथा का
श्रवण करेंगे।
श्रवण करके उसका आनंद ले सकेंगे। तो ये हमारे लिए भी और मुरादाबाद के नागरिकों के लिए भी बहुत बड़ी सौगात है कि भाई श्री द्वारा 1 तारीख से 9 तारीख तक आयोजन किया जा रहा है।
आखिरी सवाल, आपने जैसे बताया कि आप काफ़ी समय से भगवान श्री राम को अपना आदर्श मानते हैं लंबे समय से, और चूंकि वो मर्यादा पुरुषोत्तम उनको कहा जाता है, उसी विचारधारा को, उन्हीं आदर्शों को आपने जीवन में उतारने का प्रयास किया है। आप जो हैं सभी राम भक्तों को क्या संदेश देना चाहेंगे हमारे माध्यम से?
देखिए, मेरा संदेश अपने मुरादाबाद के सभी नागरिकों से ये रहता है, वो लोग भी जानते हैं हमारे बारे में। हम लोग भी 4 भाई हैं, आज भी हमारा परिवार इकट्ठा एक साथ रहता है और इकट्ठा एक साथ रहने के अलावा चूँकि आदर्श हमारे भगवान श्री राम हैं, तो कोई भी आपस में इतना प्रेम है चारों भाइयों में कि कोई भी किसी तरह का जो आजकल परिवार बिखर रहे हैं, हमको बड़ा दुख होता है। तो उसी के लिए हमने ये आयोजन मुरादाबाद की जनता के सामने रखा कि भाई ये राम कथा सुन के उसका काफ़ी डिफरेंस आता है। जब कोई चीज़ का सत्संग अच्छा होता है तो आदमी के अंदर भी वही भावना उत्पन्न होती है। तो उसी श्रेय में हमने ये राम कथा का आयोजन मुरादाबाद में करा रहे हैं। और चूँकि आज हमारे जो महानायक नरेंद्र मोदी जी हैं, उन्होंने तो जो चीज़ सोई पड़ी थी, एक ये मंदिर जो रामलला का अयोध्या में बनना था, 500 साल से हम सब लोग एक इंतज़ार कर रहे थे। देखो कितना बड़ा इंतज़ार हम लोगों ने किया जिसकी घड़ी आई। और सबसे बड़ी बात, मैं तो उस टाइम लाइव सुन रहा था मोदी जी को, माननीय मोदी जी को, तो उनके अंदर की जो भावना, आत्मा की आवाज़ थी, वो बोल रही थी, वो खेद प्रकट कर रही थी कि हम लोग 500 साल तक इस कार्य को नहीं कर पाए।
जी।
तो बहुत बड़ी उनके अंदर वेदना थी मोदी जी के अंदर, और वो मोदी जी के अंदर नहीं, पूरे राष्ट्र के अंदर बहुत बड़ी वेदना थी, जिसको कि मोदी जी के द्वारा, चाहे वो कोर्ट से हुआ हो, लेकिन इसमें सरकार भी बहुत सहायक रही, और सब लोगों के उस अथक अथक परिश्रम का ही ये वो था। नब्बे बानवे में जो चीज़ की शुरुआत हुई, अशोक सिंघल जी द्वारा शुरुआत हुई उसकी, आडवाणी जी द्वारा उसकी शुरुआत हुई। और उसके बाद हमारे यहाँ तो उस समय में भी रज्जू भैया उस समय में संघ के सरसंघ चालक होते थे, वामदेव जी महाराज उस टाइम के संत थे, अशोक सिंघल जी उस टाइम में पूरी तरह इसमें लगे हुए थे और हम लोगों का पूरा परिवार भी उस नब्बे बानवे में लगा हुआ था। उसी परिश्रम का आज सब लोगों के राष्ट्र के जो लोग हैं उनका फल है कि आज हम उसमें कामयाब हो पाए। और इसमें सबसे बड़ा श्रेय अगर जाता है तो वो जाता है हमारे माननीय मोदी जी को।
बिल्कुल ठीक है, क्योंकि अदालत ने तो केवल एक फैसला दिया था, मंदिर बनवाना जो है वो ट्रस्ट ने काम किया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में, उनके मार्गदर्शन में काम हुआ। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। और निश्चित तौर पर भगवान श्री राम न केवल इस राष्ट्र के बल्कि पूरे विश्व के लिए आदर्श हैं और उन्होंने जो संदेश दिया था कि जहाँ पर प्रेम है वहीं पर शांति है, वहीं पर समृद्धि है। और इसी लक्ष्य को लेकर श्री विनीत कुमार गुप्ता लोहिया मुरादाबाद में एक से नौ फरवरी तक रामकथा का आयोजन कर रहे हैं और सभी लोग उसमें आएँ। उनकी तरफ से भी अपील है, हमारी तरफ से भी अपील है कि सभी लोग आएँ, रामकथा का श्रवण करें, उसका आनंद लें और भगवान श्री राम के बताए रास्ते पर चलें, तभी देश की, समाज की और व्यक्ति विशेष की उन्नति हो सकेगी। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। कार्यक्रम Namo Impact में आज इतना ही। अगले कार्यक्रम में फिर मिलेंगे। नमस्कार।